Hair problem hair problem जो होता है ना, हर किसी के पास है, चाहे वो बच्चे हो, बड़े हो या जवान हो, हर कोई अपने हेयर की प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा परेशान है। तो आज मैं एक ऐसी रेमेडी आपसे शेयर करने जा रही हूँ जिसे आप लगा करके अपने बालों को काफ़ी हद तक रोक सकते हो। कहने का मतलब है कि अपना झड़ना टूटना, बालों को झड़ने से, टूटने से, आप गिरने से बचा सकते हो, रोक सकते हो। बाल अक्सर हमारे मोटे होते हैं, लंबे होते हैं, काले भी होते हैं, लेकिन क्या होता है कि हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगते हैं, जिस कारण हमारे गंजेपन की शिकायत होने लगती है। और बाल जब हम जब भी कंघी करते हैं, जितनी बार हम कंघी करते हैं ना, उतनी बार हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ती है। कंघी में बाल फंसती है और जितनी बार हम कंघी करें उतनी बार हमारे बाल फंसती है। इस कारण से हम बाल, बालों में कंघी करना छोड़ देते हैं। पर डे हम कंघी नहीं करते, क्योंकि पर डे अगर हम कंघी करने तो रोज़ के रोज़ हमारे बाल निकलते जाएंगे और इस तरह से हमें गंजापन की शिकायत हो जाएगी। तो इन सारे प्रॉब्लमों को दूर कर कर क्या आप भी चाहते हैं कि आपकी प्रॉब्लम दूर हो और आपके बाल भी बहुत ज़्यादा लंबे, काले, घने हो जाए, शाइनिंग हो जाए, तो आज की जो रेमेडी है उसे आपको यूज़ करना चाहिए। आपके भी बाल बहुत ज़्यादा लंबे भी होंगे, काले भी होंगे, घने भी होंगे। बस आपको इस रेमेडी को आजमाना है, आ, आपको लगाना है, एक बार यूज़ करना है, जिससे कि आपके बाल भी बहुत ज़्यादा शाइनिंग सिल्की हो जाए। तो शाइनिंग और सिल्की अपने बालों को बनाने के लिए आज की रेमेडी बहुत ज़्यादा खास होने वाली है, तो आपको इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ करना चाहिए। तो चलिए इस रेमेडी को हम बिना देर देर किए शुरू करते हैं। तो फिर सबसे पहले हम ले लेंगे एलोवेरा। चूँकि आप मार्केट वाले एलोवेरा अगर रखते हो तो वो आपको नहीं लेना है, क्योंकि हेयर के लिए आपको जैसे कि प्लांट से ही एलोवेरा लेना बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि वो जो होता है ना वो फेस के लिए काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन ये आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। वो कॉस्टली भी होता है और आप उसे थोड़ा सा यूज़ नहीं कर सकते हो, और ज़्यादा यूज़ करोगे तो काफ़ी कॉस्टली होता है। इसलिए प्लांट से लेकर के आप इसे यूज़ कर सकते हो। जब आप प्लांट से लेकर के इसे यूज़ करोगे तो आपको कम खर्चे में अपने बालों के लिए बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट के रूप में ये घर की बनाई हुई रेमेडी आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े आपको इस एलोवेरा को कर देना चाहिए, कर लेना है। और चूँकि आप जानते हो एलोवेरा जो होता है हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, ये हमारे बालों को स्मूथ शाइनिंग बनाता है, बहुत ज़्यादा सिल्की करता है। तो इस तरह से अब हम क्या करेंगे, दूसरा जो इंग्रेडिएंट्स लेंगे वो प्याज है। प्याज को हमें छोटे-छोटे टुकड़े कर लेना है। प्याज भी हमारे बालों के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम को ख़त्म करती है, ब्लड सर्कुलेशन को भी ये बहुत ज़्यादा हद तक ठीक करती है, जिस कारण बाल हमारे झड़ना और टूटना बंद होता है और बालों का जो बढ़ना है वो शुरू हो जाता है। तो बहुत ही अच्छी रेमेडी है जो प्याज और एलोवेरा को हम अच्छी तरह से जैसे कि दोनों चीज़ों को कट कर लेंगे तो आप देख सकते हो कि एलोवेरा और प्याज दोनों चीज़ों को हमने छोटे-छोटे टुकड़े कर लिया है और फिर इसे हमें यूज़ करना है। तो बहुत ही खास रेमेडी आपको आज बता रही हूँ, जिसे आपको भी यूज़ करके अपने प्रॉब्लम को, बालों की प्रॉब्लम को दूर कर लेना चाहिए। तो इस तरह से एक हम ग्राइंडर जार लेंगे और उसमें हम क्या करेंगे, एक प्याज डालेंगे कट करके और दूसरी इंग्रेडिएंट्स में डालेंगे वो है एलोवेरा। तो एलोवेरा आपको प्लांट वाला ही लेना होगा क्योंकि प्लांट वाला बहुत ही बेस्ट होता है और ये ताज़ा होता है। तो इस तरह से दोनों चीज़ों को हम इसमें डाल देंगे। और फ्रेंड्स अब हम जो तीसरा इंग्रेडिएंट्स इसमें डालेंगे वो है करी पत्ता। चूँकि आप जानते हो करी पत्ता जो होता है वो बालों के लिए बहुत बड़ा वरदान होता है। करी पत्ता हमारे बालों को काफ़ी अच्छा ग्रोथ देता है, लंबा भी करता है और बालों को झड़ने से बहुत ज़्यादा रोकता है। जिस तरह से ये खाने का टेस्ट बढ़ाता है वैसे ही हमारे बालों की जो लेंथ है वैसे ही ये बढ़ाता है। तो करी पत्ता का यूज़ बहुत ही वरदान साबित आपको होगा। तो इस तरह से आपको इस तरह से जितना भी आपके पास चार से पाँच डंडी आपको कड़ी पत्ता का ले लेना है। लेने के बाद फ्रेंड्स इसे भी अच्छी तरह से इसमें डंडल से निकाल करके पत्ते को इसमें मिक्सर जार में डाल देना है। और डालने के बाद फ्रेंड्स अब जो हम अगला इंग्रेडिएंट्स इसमें लेंगे वो आप देख सकते हो कि मैं क्या ले रही हूँ। तो इसमें हमें थोड़ा सा पानी ऐड करना होगा क्योंकि इसे ग्राइंड करने के लिए हमें थोड़े पानी की ज़रूरत होगी। और इस तरह से ढक्कन को हम कर देंगे बंद और इसे हम अच्छी तरह से ग्राइंड करके लाएंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो जब हमने इसे ग्राइंड करके लाया तो एक बढ़िया सा स्मूथ सा पेस्ट बन करके ये तैयार हो चुका है। तो ये पेस्ट हमें क्या करना है कि एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि हमने एक बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर लिया। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि हमने एक बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर लिया है। और ट्रांसफ़र करने के बाद फ्रेंड्स अब इसमें जो इंग्रेडिएंट्स इसमें डालेंगे वो आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स इस तरह से सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से ग्राइंड किया है। और ग्राइंड करने के बाद इसमें जो अगला इंग्रेडिएंट्स इसमें डालेंगे वो है कॉफ़ी पाउडर। चूँकि आप जानते हो कॉफ़ी में कॉफ़ीन होता है जो हमारे बालों को काला करता है और हमारे बालों की बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हुआ है ये कॉफ़ी। तो एक चम्मच लगभग हमें कॉफ़ी डालना है। तो कॉफ़ी बालों को काला करने के साथ साथ बालों का हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। तो एक चम्मच इसमें डालना है कॉफ़ी और कॉफ़ी को डालने के बाद अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है। तो सारे चीज़ों को, सारे इंग्रेडिएंट्सों को ना हम बहुत ही अच्छी तरह से इसे फेंट लेंगे। और फेंटने के बाद फ्रेंड्स इसे यूज़ कैसे करना है तो मैं बताती हूँ। इसे यूज़ करना पहले अच्छी तरह से इसे फेंट लो। तो इस तरह सारे चीज़ों को मैंने, हमने अच्छी तरह से फेंट लिया है, चूँकि आप देख सकते हो इंग्रेडिएंट्स को जितना फेंटोगे उतना आपके, जैसे कि किसी भी, कोई भी रेमेडी को जितना आप उसे मिलाओगे उतना ही अच्छा वो बनेगा। तो इस तरह से अच्छी तरह से इसे हमने फेंट लिया और फेंटने के बाद इसे अब इसके यूज़ मैं बताऊँगी कैसे यूज़ करना है। तो आप इसे नहाने से पहले आप इसे यूज़ करना, नहाने से दो घंटे पहले इसे लगभग अपने बालों में अप्लाई कर लेना और करने के बाद अच्छी तरह से इसे किसी प्लास्टिक से कवर कर लेना और कवर करके इसे दो घंटे तक लगभग छोड़ देना। अगर आपको ठंडे की प्रॉब्लम है तो इसे आप एक घंटे रख सकते हो और रखने के बाद इसे बालों को धो लेना है। तो जब ये ड्राई हो जाए, बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है, तो लगभग आधी ड्राई होने के बाद इसे आप बालों को धो सकते हैं। हफ्ते में दो बार इसे यूज़ करना, बहुत ज़्यादा बार यूज़ नहीं करना। अगर आपको ठंडे की प्रॉब्लम है और एलोवेरा से ठंड होती है तो फिर आप इसे लगाने के बाद जब बाल धो लोगे, शैम्पू कर लोगे, तो उसके बाद से आपको क्या करना, कोई भी तेल अगर आप यूज़ कर रहे हो तो उसे लगा लेना। इस तरह से आपको सर की दर्द की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरह से आप क्या करना कि अपने बालों में अप्लाई करके नहा लेना। तो इस तरह से आपको इस ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन घंटी को प्रेस करना ताकि कोई भी मेरी वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाता है। आज के लिए इतना, कल फिर मिलता, बाय बाय, टेक।